Guys, welcome back to channel, this is the YouTube boy video. Buttler के विस्फोट ने हैदराबाद के किले को ध्वस्त कर दिया था, वहीं वीरे दी टोली ने केकेआर को अपने ही घर में पस्त कर दिया था। दोनों टीमें अपने पहले मुकाबले में बड़े बड़े टोटल सेट करके आ रही है। ऐसे में इस मुकाबले में भीषण प्रहार, भीषण मार देखने को मिल सकती है, रनों का सैलाब, चौकों और छक्कों की सुनामी देखने को मिल सकती है। जी हाँ, आईपीएल 2023 का आठवां मुकाबला पंजाब किंग्स और राजस्थान रॉयल्स के बीच में खेला जाने वाला है। तो आप बने रहिए इस वीडियो में हमारे साथ, क्योंकि हम करने वाले हैं इस कमाल के मुकाबले की बात। आपको बताएंगे कौन सी टीम मुकाबला जीत सकती है, पिच रिपोर्ट, Fantasy Team के साथ साथ बहुत सारी बातें इस मैच से रिलेटेड करेंगे। आगे बढ़ने से पहले आपसे दो रिक्वेस्ट है। पहला ये कि अभी आप इस वीडियो को लाइक कर दो, इस वीडियो पे हम 5000 लाइक का टारगेट रखते हैं। दूसरा रिक्वेस्ट ये है कि हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर लो। Telegram चैनल पर ही असली प्रेडिक्शन आता है। यहाँ पे मैं कुछ ही प्रेडिक्शन कवर कर पाता हूँ, लेकिन असली प्रेडिक्शन जो होता है वो फाइनल न्यूज, फाइनल अपडेट आने के बाद हमारे Telegram चैनल पर दिया जाता है। Telegram चैनल पर टॉस, मैच सेशन, दुनिया भर के प्रेडिक्शन कवर किए जाते हैं, फाइनल टीम भी वहीं पर दी जाती है। तो इसलिए हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर लो। और एक चीज़ का ध्यान रखना, फेक से बच के रहना है, इसलिए लिंक से ही ज्वाइन करना। कोशिश करो कि लिंक से ही ज्वाइन करो, सर्च करके ज्वाइन करोगे तो हो सकता है कि आप फेक चैनल पे पहुंच जाओ, इसलिए लिंक से ही कोशिश करो कि ज्वाइन करो। तो ये जो मुकाबला है बारसपरा स्टेडियम में खेला जाने वाला, गुवाहाटी में खेला जाने वाला, राजस्थान रॉयल्स की टीम यहाँ पे होम टीम रहने वाली है। शाम साढ़े सात बजे से मुकाबला खेला जाएगा। दो मैच इस वेन्यू पर अभी तक खेले गए हैं, ज्यादा टी ट्वेंटी गेम्स यहाँ पे नहीं खेले गए हैं। एक मैच डिफेंड हुआ है, एक मैच चेस हुआ है। एक सौ सत्तर अस्सी के आसपास का यहाँ पे एवरेज स्कोर है, पचहत्तर सत्तर मीटर की बाउंड्री है। खूब सारा रन हमें देखने को मिलता है, पाटा विकेट देखने को मिलता है, बल्ले पे गेंद अच्छे से आती है, अच्छे से कनेक्ट होती है और एक बार फिर से बड़े बड़े टोटल हमें देखने को मिल सकते हैं। मुझे लगता है कि ये जो मुकाबला है टू हंड्रेड प्लस का हो सकता है। बात की अगर हेड टू हेड बैटर्स की, तो इन दोनों टीमों के बीच चौबीस हेड टू हेड मुकाबले अब तक खेले गए हैं, जिसमें से दस पंजाब की टीम जीती है और चौदह राजस्थान रॉयल्स की टीम जीती है। यानी कि हेड टू हेड बैटल में आरआर की टीम काफी आगे नजर आ रही है। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा My11Circle के बारे में, जो कि आपको इस इंडिया टी ट्वेंटी लीग में करोड़पति बना सकता है। देखो, मैं आपको रोज बताता हूं, लेकिन आप सीरियस नहीं लेते हो। पिछले साल यहाँ पे पचास मैचों में पचास लोग करोड़पति बने थे और इस बार भी एक करोड़ का प्राइज। लेकिन एक करोड़ का प्राइस पिछले साल फर्स्ट रैंक लाने पे मिलता था, लेकिन इस साल सेकंड रैंक लाने पे ही एक करोड़ मिल रहा है। तो जस्ट इमेजिन कि फर्स्ट रैंक लाने वाले को कितना मिलेगा। साथ ही साथ यहाँ पे अगर आप फर्स्ट रैंक लाते हो तो लग्जरी कार जीत सकते हो, मोबाइल फोन जीत सकते हो, बहुत सारी चीजें जीत सकते हो। साथ ही साथ अगर डिस्क्रिप्शन में दिए गए, कमेंट बॉक्स में दिए गए लिंक से ज्वाइन करते हो तो आपको ट्वेंटी परसेंट का एक्स्ट्रा बोनस मिलेगा, पंद्रह सौ रुपए का साइन अप बोनस भी मिलेगा। कंपटीशन यहाँ बहुत कम है, बाकी ऐप्स की तुलना में आठ गुना कंपटीशन कम है। तो डाउनलोड करो My11Circle, देखना कहीं मौका मिस ना हो जाए। आइए अब टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं राजस्थान रॉयल्स की। तो राजस्थान रॉयल्स ने पिछले साल जहां कहानी को खत्म किया था वहीं से शुरू किया है। पिछले साल का फॉर्म इनका इस साल भी जारी है। अपने पहले ही मैच में राजस्थान रॉयल्स ने बहुत ही भयानक जीत दर्ज की, दो सौ प्लस का टोटल सेट किया। दो हज़ार तेईस में दो सौ प्लस रन बनाने वाली राजस्थान की टीम पहली टीम बनी थी। बैटिंग भी अच्छी हुई, बॉलिंग भी अच्छी हुई। प्लस पॉइंट से शुरुआत करते हैं तो भैया सबसे बड़ा प्लस पॉइंट ये है कि बटलर ने पिछले साल का फॉर्म इस साल भी जारी रखा है और भयानक पारियां खेल रहे हैं। बटलर का विस्फोट हमें पहले ही मुकाबले में देखने को मिला, जबरदस्त कुटाई की। और पिछले साल तो बटलर अकेले ही कुटाई कर रहे थे, लेकिन इस बार बटलर का साथ दे रहे हैं यशस्वी जायसवाल, खतरनाक कंधे से कंधे मिलाकर चल रहे हैं। संजू सैमसन की भी हैंडसम पारियां हमें देखने को मिले, तो कमाल के फॉर्म में है ये तीनों खिलाड़ी। इनका टॉप थ्री बहुत ही खतरनाक, बहुत ही भयानक नजर आ रहा है।
घर में घुस के मार रहे हैं ये लोग। साथ ही साथ अगर इनके मिडिल ऑर्डर पर नजर डाली जाए तो देवदत्त पादिकल, सिमरन हेटमायर और रियान पराग जैसे क्वालिटी बैटर्स टीम के पास है। अगर इनकी बॉलिंग पे नजर डाली जाए तो बॉलिंग बहुत ही भयानक नजर आ रही है। इनकी असली स्ट्रेंथ इनकी बॉलिंग ही है। ट्रेंट बोल्ट का हाई वोल्टेज परफॉर्मेंस हमें पहले ही मुकाबले में देखने को मिला और पहले ही ओवर में दो विकेट लेकर ट्रेंट बोल्ट ने सनराइजर्स हैदराबाद को चेक एंड मैट कर दिया था। साथ ही साथ चतुर चालाक चहल भी अच्छे फॉर्म में, चार विकेट, चतुर चालाक चहल ने चार विकेट पहले ही मैच में लिए। अश्विन ने भी अच्छी गेंदबाजी की, साथ ही साथ के एम आसिफ होल्डर भी किफायती साबित हुए। ये दोनों विकेट्स तो ज्यादा नहीं लिए लेकिन किफायती साबित हुए। तो इनकी गेंदबाजी इनकी असली स्ट्रेंथ रहने वाली है। इंपैक्ट प्लेयर के रूप में ये लोग नवदीप सैनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बैटिंग और बॉलिंग दोनों ही बहुत ही भयानक नजर आ रही है। पिछले साल की रनर अप टीम है ये। निगेटिव पॉइंट्स की बात की जाए तो सिर्फ एक ही निगेटिव पॉइंट मुझे नजर आ रहा है, वो ये है कि इनकी डिपेंडेंसी इनके टॉप थ्री पे है। अगर टॉप थ्री जल्दी निकल जाता है तो मिडिल ऑर्डर में दमखम नहीं। पिछले साल भी यही कंसर्न था, इस साल भी यही कंसर्न मुझे नजर आ रहा है। इनके मिडिल ऑर्डर में क्वालिटी बैटर्स हैं, Devdutt Padikkal, Hetmyer, Parag, but dependency जो है वो टॉप थ्री पर ही है। बात की जाए अगर टॉप फोर की तो इनकी तरफ से पहले टॉप फोर हो सकते हैं जॉस बटलर, बहुत ही खतरनाक फॉर्म में है, चौवन चालीस सड़सठ यह है इनकी रिसेंट पारियां और पंजाब के खिलाफ ग्यारह पारियों में चार सौ सोलह रन बना चुके हैं। बटलर का विस्फोट एक बार फिर से हो सकता है, बैटिंग सरफेस है यहाँ की और ऐसे विकेट्स पे बटलर बहुत ही कुटाई करते हैं। दूसरे टॉप फोर हो सकते हैं यशस्वी जायसवाल, बहुत ही खतरनाक फॉर्म में है, पहले ही मैच में चौवन बनाया, उससे पहले दो सौ तेरह, एक सौ चौवालीस बड़ी बड़ी पारियां खेल कर आ रहे हैं। और पंजाब जब सामने होती है तो इनका बल्ला चलता ही चलता है। पंजाब के खिलाफ दो ही मैच खेले, एक में अड़सठ बनाया, एक में उनचास बनाया है और इस मैच में भी इनका बल्ला चल सकता है। संजू सैमसन की भी हैंडसम पारी हमें देखने को मिल सकती है, पचपन छियालीस उनहत्तर बयासी, बहुत ही कमाल के फॉर्म में है। और पंजाब के खिलाफ इनकी रिसेंट इनिंग्स देखी जाए तो एक सौ उन्नीस, अड़तालीस, पचासी, पंजाब को बहुत ही बुरी तरीके से मारते हैं। उन्नीस पारियों में ही छह सौ अंठावन रन बना चुके हैं। उसके अलावा चतुर चालाक चहल इस मैच में भी अच्छी गेंदबाजी कर सकते हैं, पिछले मैच में चार विकेट लिया था और जब पंजाब सामने होती है तो तीन तीन विकेट चार चार विकेट से नीचे डील नहीं करते हैं। सत्रह पारियों में ही अट्ठाईस विकेट पंजाब के खिलाफ ले चुके हैं। उसके अलावा ट्रेंट बोल्ट का भी एक और हाई वोल्टेज परफॉर्मेंस हमें देखने को मिल सकता है। पहले मुकाबले में पहले ही ओवर में दो विकेट उखाड़ दिया था और चेक एंड मैट कर दिया था सामने वाली टीम को। आइए अब बात करते हैं आज के हमारे गिव अवे क्वेश्चन की, जिसका जवाब देके आप दो सौ रुपए का कैश इनाम सीधे सीधे जीत सकते हो। गिव अवे में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको करना है कुछ नहीं, इस वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि वहीं पर गिव अवे का विनर अनाउंस होता है। तो आज का हमारा सवाल यह है कि इस मैच में हाईएस्ट पार्टनरशिप किस किस प्लेयर्स के बीच होगा। हाईएस्ट पार्टनरशिप आपको कमेंट करके बताना है, सिंगल आंसर करना है। आइए अब बात करते हैं पंजाब किंग्स की। तो भैया बीरे दी टोली ने अपने पहले ही मुकाबले में केकेआर के खिलाफ शानदार जीत दर्ज की और एक सौ तिरानवे का टोटल बोर्ड पे सेट किया। सात रनों से जीते, चौबीस गेंदों पे छियालीस रन चाहिए थे केकेआर को, बारिश आ गई और वहां पे सात रन से आगे थी पंजाब, दैट्स वाई ये लोग जीत गए। और वैसे भी मुकाबला अगर होता पूरा तो सात विकेट इन्होंने गिरा दिए थे। अर्शदीप बहुत ही खतरनाक फॉर्म में थे, एक ओवर उनका बचा हुआ था, तो वैसे भी ये लोग जीत जाते। शुरुआत करते हैं इनके प्लस पॉइंट से। तो सबसे बड़ा प्लस पॉइंट ये है कि ये टीम देखने में उतनी ताकतवर नजर नहीं आ रही है, लेकिन मैदान पे इनका प्रदर्शन बहुत ही खतरनाक रहा। सभी ने मिलजुल के परफॉर्मेंस किया, टीम गेम हमें देखने को मिला।
विंटेज अंदाज में इनके बल्लेबाज नजर आए। अगर इनके ओपनिंग पेयर पर नजर डाली जाए तो प्रभसिमरन और धवन की ओपनिंग जोड़ी बहुत ही कमाल की जोड़ी है। प्रभसिमरन 22 गेंदों पे 23 रन बनाए, ताबड़तोड़ शुरुआत दी टीम को, धवन को जमने का मौका दे दिया। उसके बाद आते हैं राजपक्षे, वो भी कुटाई करते हैं। धवन एक छोर पे एंकर का रोल प्ले करते हैं, टुक टुक करके सिंगल डबल करते रहते हैं और सामने वाले बल्लेबाजों कहते हैं आओ भैया तुम लोग मारो, मैं एक छोर को संभाले रखूंगा, तुमको आना है बस हिट लगाना है। और यही पैटर्न इस मैच में भी फॉलो होते हुए दिख सकता है। पंजाब के मिडिल ऑर्डर में भी काफी सारे क्वालिटी बैटर्स मौजूद है। जितेश शर्मा बहुत ही ज्यादा अंडररेटेड प्लेयर हैं, इनको उतना ज्यादा रेट नहीं किया जाता, बहुत ही कमाल के खिलाड़ी हैं, बहुत ही कमाल की बैटिंग पहले मैच में करी। उसके अलावा सिकंदर राजा, सैम करन, काफी सारे क्वालिटी बैटर्स मिडिल ऑर्डर में मौजूद है। अगर इनकी गेंदबाजी की बात की जाए तो इनकी गेंदबाजी इनकी मेन स्ट्रेंथ है। अर्शदीप सिंह बहुत ही खतरनाक फॉर्म में है। अर्शदीप का टू पॉइंट नहीं, थ्री पॉइंट नहीं, फोर पॉइंट नहीं, फाइव पॉइंट ओ वर्जन हमें देखने को मिल रहा है। इंटरनेशनल मैच खेल के भी अब आ चुके हैं, काफी एक्सपीरियंस हो चुका है। पहले ही मुकाबले में तीन विकेट लिया। साथ ही साथ सैम करन, नाथन एलिस, राहुल चहर, इन सब ने भी अच्छी गेंदबाजी की। इंपैक्ट प्लेयर के रूप में पंजाब की टीम चाहे तो मैट शॉर्ट का इस्तेमाल कर सकती है। और मुझे मतलब समझ में नहीं आया कि पहले मैच में मैट शॉर्ट को इन्होंने क्यों नहीं खिलाया। बहुत ही कमाल के खिलाड़ी है, अगर वो खेलते हैं ना तो शिखर धवन के लिए चीजें आसान कर देंगे। ओपनिंग के लिए आएंगे और अंत तक खेलेंगे, सिंगल हैंडली मैच बदलने की क्षमता रखते हैं। मोस्ट प्रोबेबली इस मैच में मैथ्यू शॉर्ट खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं। अगर इनके निगेटिव पॉइंट्स की बात की जाए तो भैया इनकी बैटिंग काफी ज्यादा अनप्रेडिक्टेड है। इनके पास क्वालिटी बैटर्स हैं, डिस्ट्रक्टिव बैटर्स हैं, खतरनाक खिलाड़ी हैं, बट बैटिंग बहुत ज्यादा अनप्रेडिक्टेड है। पिछले साल भी इन्होंने धमाकेदार शुरुआत की थी, लेकिन बीच बीच में इनसे सौ रन बनाना भी मुश्किल हो जा रहा था, क्योंकि ये लोग मतलब अटैकिंग मोड पे चलते हैं, आओ और मारो, मारते रहो मारते रहो मारते रहो। तो ऐसे में इनकी बल्लेबाजी बहुत ज्यादा अनप्रेडिक्टेड बन जाती है। टॉप ऑफ मोर की बात की जाए तो इनकी तरफ से पहले टॉप ऑफ मोर साबित हो सकते हैं शिखर धवन। गब्बर का बल्ला इस मैच में गुर्रा सकता है। पहले मैच में चालीस किया था, राजस्थान के खिलाफ बाईस पारियों में पांच सौ छिहत्तर रन बना चुके हैं। राजपक्षा बहुत ही डिस्ट्रक्टिव मोड में नजर आए थे, पचास रन बनाया था, फॉर्म बहुत ही अच्छा है। उसके अलावा सैम करन अठारह करोड़ के खिलाड़ी, सबसे महंगे खिलाड़ी, ये भी इस मैच में टॉप ऑफ मोर साबित हो सकते हैं, ऊपर बैटिंग के लिए आ सकते हैं और बॉलिंग तो करेंगे ही करेंगे। अर्शदीप सिंह तीन विकेट, दो विकेट, चार विकेट, फॉर्म बहुत ही अच्छा है। और जब सामने राजस्थान की टीम होती है तो दो विकेट, पांच विकेट, तीन विकेट, पांच पारियों में ही बारह विकेट ये राजस्थान के खिलाफ ले चुके हैं। मैट शॉर्ट मुझे लगता है कि इस मैच में खेलेंगे, अगर खेलेंगे तो इस मैच में टॉप ऑफ मोर साबित हो सकते हैं। बैट और बॉल दोनों से ही बहुत ही खतरनाक खिलाड़ी हैं, फॉर्म बहुत ही अच्छा है, इंपैक्ट प्लेयर के रूप में भी इनका इस्तेमाल किया जा सकता है। बात कीजिए अगर हमारी Fantasy Team की, तो हमने अपनी Fantasy Team My11Circle पे बनाई है, जो कि आपको करोड़पति बना सकता है। पिछले साल पचास लोगों को करोड़पति बनाया था। डिस्क्रिप्शन में कमेंट बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, डाउनलोड कर लेना। सेकंड रैंक लाने पे एक करोड़ मिल रहा है, जस्ट इमेजिन की फर्स्ट रैंक लाने वाले को कितना मिलेगा। तो मेरी Fantasy Team के रिस्की टीम के कैप्टन है जायसवाल और वाइस कैप्टन है अर्शदीप सिंह। बाकी सेफ टीम में आप बटलर को कैप्टन बना सकते हो, वाइस कैप्टन आप संजू सैमसन को बना सकते हो, शिखर धवन को बना सकते हो। बाकी फाइनल अपडेटेड टीम तो भैया आपको हमारे Telegram चैनल पर ही देखने को मिलेगी, तो इसलिए आपको हमारा Telegram चैनल जरूर ज्वाइन करना चाहिए। यहाँ पर मैं सिर्फ कुछ ही प्रेडिक्शन बताता हूँ, असली prediction, टॉस, मैच, सेशन, दुनिया भर के जो प्रेडिक्शन होते हैं वो हमारे Telegram चैनल पर कवर किए जाते हैं। लिंक से ही ज्वाइन करना है, फेक से बच के रहना है।
आइए अब बात करते हैं फाइनल वर्डिक्ट की, final prediction and possible outcome की। तो मेरे एनालिसिस के अनुसार ये जो मुकाबला है 50-50 का है, बट मुझे जहां तक लगता है कि राजस्थान रॉयल्स की टीम इस मैच में जीत हासिल कर सकती है। जी हाँ, according to me Rajasthan Royals में भी the winner of this match. बाकी मैं तो हमेशा से कहता हूं सुनो सबकी, करो अपनी, सबकी वीडियो देखो, सबका प्रेडिक्शन सुनो, बट सबकी वीडियो देखने के बाद, सबका प्रेडिक्शन सुनने के बाद आपका प्रेडिक्शन क्या कहता है वो ज्यादा मैटर करता है। Make your own call, make your own decision. तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें और पहली बार चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। धन्यवाद।